हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज 24 मार्च को IB Security Assistant का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम समाप्त हो गया है। फ़र्स्ट शिफ्ट का कंप्लीट क्वेश्चन का एनालिसिस करने वाले हैं इस वीडियो में, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। लगभग सारे रियल क्वेश्चन आ चुके हैं मेरे पास, तो वीडियो को इस बात पे लाइक के साथ शुरू कीजिए। जिन्होंने भी इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, एक साथ लाइक बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर देना। फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं आज का। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा था कि सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था, तो इसका राइट आंसर होगा सम्राट अशोक। जी हाँ, सांची स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था, तो अशोक आपका करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, अरुणाचल प्रदेश के कौन से जिला की जनसंख्या सबसे कम है? सबसे कम जनसंख्या वाला अरुणाचल प्रदेश का जिला है दिबांग घाटी जिला, तो दिबांग घाटी ऑप्शन में दिया था, वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन कहां पर हुआ? देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का जो चौथा संस्करण है ना, इसका दोस्तों आयोजन किया गया मध्य प्रदेश में। तेरह दिन तक ये चला था, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों मध्य प्रदेश के आठ शहर भोपाल, जबलपुर, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, मंडला, बालाघाट, खरगोन में ये आयोजित किए गए थे तेरह दिनों तक। और जो पांचवा संस्करण है ना खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, इसका आयोजन महाराष्ट्र में होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा था आपसे कि जयप्रकाश नारायण ने भारत छोड़ो आंदोलन में कब शामिल हुए थे? दोस्तों जयप्रकाश नारायण जी भारत छोड़ो आंदोलन में नवंबर 1942 में शामिल हुए थे, तो नवंबर 1942 राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था फ़र्स्ट शिफ्ट में कि सुप्रीम कोर्ट में कौन सी भाषा प्रयोग की जाती है, तो इसका आंसर काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। देखिए देखिए सुप्रीम कोर्ट की बात कर लेना आपने, तो इस संबंध में संसद के द्वारा अभी तक कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाया गया है कि कौन सी भाषा यूज की जाएगी। पर दोस्तों उच्चतम न्यायालय की सभी जो कार्यवाहियाँ होती है ना, वो अंग्रेजी भाषा में ही होती है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हम क्या कर लेंगे, अंग्रेजी भाषा ही राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की शक्तियों और कर्तव्यों की स्थापना की गई है? तो ये की गई है अनुच्छेद एक सौ उनचास में। अनुच्छेद एक सौ उनचास भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों और शक्तियों से संबंधित है, तो राइट आंसर होगा आर्टिकल 149। अगला क्वेश्चन आया था कि लघु संविधान किस संशोधन किस संविधान संशोधन को कहा जाता है? लघु संविधान संशोधन बयालीसवां संविधान संशोधन को कहते हैं, तो बयालीसवां संविधान संशोधन राइट आंसर होगा। इस संशोधन में संविधान में तीन नए शब्द भी जोड़े गए थे, ठीक है, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता।
अगला क्वेश्चन आया था, कैडमियम से कौन सा पार्ट इफेक्ट करता है? तो या अगर ऑप्शन में कंकाल की विकृति दिया होगा तो ये मेरे अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर होना चाहिए। बाकी आप बताइएगा, ये वाला क्वेश्चन स्पष्ट से नहीं मिला है, बताना इसमें विकल्प क्या दिया था। एक क्वेश्चन आया था कि शुष्का शिपाक यानी कि जीरो फैथेल्मिया किसकी कमी से होता है? जीरो फैथेल्मिया जो है ना, ये विटामिन ए से, विटामिन ए की कमी से होता है, तो विटामिन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। विटामिन ए की कमी से एक और रोग होता है जो कि बहुत बार पूछा जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि रतौंधी रोग। अगला क्वेश्चन आया था, पुडुचेरी का लिंगानुपात कितना है? तो एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की यहाँ पे संख्या है एक हज़ार सैंतीस, ठीक है, जो कि सबसे ज़्यादा है, तो पुडुचेरी का लिंगानुपात हो जाएगा एक हज़ार सैंतीस। अगला क्वेश्चन आया था, कौन सा अम्ल कमजोर अम्ल है? ठीक है, तो सबसे जो कमजोर अम्ल है वो एसिटिक अम्ल को बोलते हैं, तो एसिटिक अम्ल आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पूछा था, ऑल इंडिया किसान सभा की स्थापना कब हुई? तो 11 अप्रैल 1936 को हुई थी, सहजानंद सरस्वती ने की थी, तो राइट आंसर होगा 11 अप्रैल 1936। अगर 11 अप्रैल 1936 ऑप्शन में नहीं था तो ऑप्शन में आपके उन्नीस सौ उनतालीस भी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऑल इंडिया किसान सभा उन्नीस सौ उनतालीस में फाउंड हुआ था। कुछ जगह आपको 11 अप्रैल 1936 देखने को मिलता है। आप बताइए दोस्तों, ऑप्शन में 11 अप्रैल 1936 दिया था या उन्नीस सौ उनतालीस। अगला क्वेश्चन आया था, सिंधु की सहायक नदी कौन सी है? तो दोस्तों देख लेते हैं, काफ़ी नदियां हैं सिंधु की सहायक नदियों में। पश्चिम से बात करें तो पश्चिम से सिंधु नदी की प्रमुख जो सहायक नदियां हैं उसमें नाम आता है काबुल तथा कुरेम नदियों का। और पूर्व से पांच मुख्य सहायक नदियां हैं जिसमें झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज है। सिंधु प्रणाली की सभी प्रमुख नदियां बारहमासी होती हैं। अब आप मेरे को बताइएगा, टोटल देखिए सात इसकी सहायक नदियां हैं, जिनमें पश्चिम से तो दो है, जिनमें पश्चिम में आपकी काबुल और कुरेम है, और पूर्व से पांच हैं, झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलुज। बताना इन सातों में से कौन सा आज ऑप्शन में दिया था। अगला क्वेश्चन आया था, मांडवी नदी किस राज्य से संबंधित है? इस टाइप से कुछ क्वेश्चन होगा शायद, ये वाला सवाल एग्जैक्ट नहीं मिला है। बात कर लें मांडवी की, तो जिसे महा, महादाई नदी भी कहते हैं, भारत के गोवा, महाराष्ट्र और कर्नाटक राज्यों में बहने वाली एक नदी है। यह कर्नाटक में पश्चिमी घाट की ढलानों में उत्पन्न होती है और लगभग इक्यासी किलोमीटर तक बहकर गोवा में जुआरी नदी से संगम करती है और फिर यह संयुक्त नदी अरब सागर में विलय हो जाती है। तो यहाँ पे हमसे अगर राज्य पूछा है तो गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटक तीनों में ये बहती है। आपके ऑप्शन में बताना कौन सा ऑप्शन दिया था। एक आया था कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 क्या अधिकार देता है हमको? जो संविधान का अनुच्छेद 21 है ना, ये जीवन का अधिकार देता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तित्व स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। तो जीवन का अधिकार आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था 2011-21 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या। अब देखिए 2021 में जो जनसंख्या जनगणना है वो कंप्लीट नहीं हो पाई थी पेंडेमिक की वजह से, कोरोना की वजह से, और तो ऑफिशियल डाटा तो नहीं है किसी के पास, पर अगर आपसे पूछा होगा ये क्वेश्चन तो एक सौ उनतालीस करोड़ लगभग हो चुकी है, तो एक सौ उनतालीस करोड़ आप राइट आंसर मानोगे, ठीक है। बाकी बताइएगा विकल्प क्या दिए गए थे। एक क्वेश्चन आया था कौन से चैप्टर में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट है, ये थोड़ा स्पष्ट रूप से बताइएगा क्वेश्चन दोस्तों क्या दिया था, ये स्पष्ट रूप से नहीं मिला है। अगला क्वेश्चन आया था 2011 की जनगणना के अनुसार पोडिचेरी का साक्षरता दर। कोई बोल रहा था कि पोडिचेरी का लिंगानुपात पूछा है, जो मैंने आपको बताया एक, एक हज़ार सैंतीस। कोई बोल रहा था कि पोडिचेरी का साक्षरता, साक्षरता लिटरेसी रेट पूछा है। अगर लिटरेसी रेट पूछा है तो 85.85% है लिटरेसी रेट। अगर लिंगानुपात पूछा है तो एक हज़ार सैंतीस है। एक क्वेश्चन 2021 में तमिलनाडु की जनसंख्या से भी बना है, तो आठ करोड़ छत्तीस लाख संतानवे हज़ार सात सौ सत्तर है जनसंख्या तमिलनाडु की। एक क्वेश्चन यहाँ पे स्वतंत्रता के अधिकार से पूछा गया, तो यह आपका आर्टिकल 19 में देखने को मिलता है हमें। और एक वैदेही नृत्य इस टाइप से कुछ क्वेश्चन था, ये स्पष्ट नहीं मिला है, देख लें। लास्ट में कुछ क्वेश्चन जो मैंने आपको बताए हैं ये थोड़े अस्पष्ट हैं, बताइएगा, इनको क्लियर करते चलिएगा जिनको अच्छे से ये क्वेश्चन याद हैं। बाकी जो ये, ये वाला क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया कि कौन से चैप्टर में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट है, ये भी स्पष्ट नहीं मिला है। तो आखिर में कुछ क्वेश्चन स्पष्ट नहीं मिले हैं, जिनको अच्छे से याद है वो कमेंट करना। और पोडिचेरी वाला स्टूडेंट बोल रहा था कि साक्षरता दर ही पूछा था, तो ये पूछा था तो 85.85% हो जाएगा। अगर आपसे लिंगानुपात पूछा था तो एक हज़ार सैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे आज के क्वेश्चन। वीडियो जिनको भी अच्छा लगा है लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन की घंटी जरूर ऑन कीजिएगा नेक्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस देखने के लिए। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।